अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel familydastarkhwan. Aaj Ham Banane ja rahe hain chicken leg piece. इसे chicken drumstick भी कहा जाता है। इसे हम बहुत ही आसान तरीके से आपको बनाना बताएंगे। ये हमने चार लेग पीस ली है। इसे हम कट करके मसाले में लगा के अच्छे से इसे हम फ्रिज में रख देंगे और इसे हम डीप फ्राई करेंगे। ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे बहुत ही कम मसाले में हम बनाना बताएंगे। ये हमने चार लेग पीस ली है। इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसके ऊपर हम कट लगा देंगे ताकि मसाले अच्छे से चिकन में ऑब्जर्व हो जाए। ये हमने तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है। एक चम्मच हमने अदरक का पेस्ट और एक चम्मच हम लहसुन का पेस्ट ले लेंगे। ये एक चम्मच हमने गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर लेंगे। ये हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच हमने ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच इतना हम चाट मसाला पाउडर लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये हमने तंदूरी मसाला लिया है आधा चम्मच और ये हमने आधा चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है। दो चम्मच इतना हम दही ले लेंगे। इसका पानी हमने निकाल लिया है। सूखी दही लीजिए आप। ये हमने एक अंडा ले लिया है। एक चम्मच हम नमक ले लेंगे। ये हमने थोड़ा सा कलर ले लिया है, फूड कलर, टमाटो कलर लिए हैं। इससे बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है चिकन में। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसके अंदर नींबू का रस डालेंगे। ये हम आधे नींबू का रस डाल रहे हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मसाले में मिला लेंगे। चिकन के पीस को मसाले में अच्छे से लगा देंगे। ये हम एक चम्मच राई का तेल इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और चिकन में मुलायमियत रहती है। चिकन में मसाले लगा के हम एक घंटे इतना फ्रिज में रख देंगे। अब हमने एक कढ़ाई में तेल ले लिया है और सारी चिकन को अच्छे से मसाले में लपेट के और हम कढ़ाई में डालेंगे। ये हम डीप फ्राई करेंगे ताकि चिकन हमारे अच्छे से हो जाएं। सारे चिकन के पीसेस को हम अच्छे से मसाले लगा के और तेल में डाल देंगे। तेल हमें मीडियम आंच पे रखना है।
अब हम इसके अंदर हरी मिर्च और कड़ी पत्ते डाल देंगे। यह हमने चार हरी मिर्च और दो कड़ी पत्ते की डंठल डाल दी है। डंठल के साथ पत्ते इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। ये देखिए हमारे चिकन अच्छे से फ्राई हो गए हैं और कितने अच्छे से इसकी कोटिंग हुई है। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। ना हमने इसमें मैदा, ना हमने बेसन यूज़ किया है, खाली कॉर्नफ्लोर और अंडे से इतनी अच्छी इसकी कोटिंग हुई है। देखिए कितना बेहतरीन बन के ये तैयार हुआ है। तली हुई हरी मिर्च बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है चिकन के साथ। इस तरीके से आप बनाएं और हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपके chicken leg piece कैसे बनी। ये हमने टमाटर, पत्ता गोभी और नींबू के साथ सर्व किया है। अल्लाह हाफ़िज़।